दोस्तों, इस वक्त जो आप तस्वीर देख रहे हैं यह एक Agnipath का एग्जाम्पल है। हमारे सामने आप देखिए कि अग्निवीरों ने क्या कर दिया है, इस डब्बा को एकदम से खत्म कर दिया है। हमारे मोदी जी rajnathsingh लाए हैं नया स्कीम कि चार साल आप नौकरी कीजिएगा, उसके बाद क्या कीजिएगा कोई गारंटी नहीं है। बिहार नहीं पूरे देश में आग लग रहा है अभी रेलवे में, हर एक जगह जहां आप उठा के देख लीजिए बहुत ऐसे कम स्टेशन है जिसमें बचा हुआ है आग में। ऐसे में देखिए हम अभी एक बोगी में है और ये बोगी पूरा जलकर राख हो चुका है। ये जो राख आप देख रहे हैं ये छात्रों का गुस्सा है और ये गुस्सा कहीं ना कहीं जायज भी है, हम इसका समर्थन नहीं करते हैं। लेकिन जब चार साल, पांच साल, दस साल पढ़ाई करने के बाद लोगों को सिर्फ चार साल की नौकरी मिलेगी तो कहां तक उचित है? इसको लेकर हम छात्र के समर्थन में हैं, लेकिन इस चीजों का हम सपोर्ट नहीं करते हैं। ये सब आपको नहीं करना चाहिए, कहीं ना कहीं इसके अलावा भी आपको कुछ करना चाहिए जिससे आपको न्याय मिले। हमारे साथ रवि भट्ट जी भी है, क्या लग रहा है आपको देख के ये सब?
देखिए, मुझे देखकर यही लग रहा है कि ये छात्र के बीच में कुछ उग्र प्रदर्शनकारी घुस गए थे। छात्र जो देश की सेवा करना चाहता है ना, जो देश के लिए गोली खाने को तैयार है, वो छात्र ये कदम कदापि नहीं उठा सकता है। तो छात्र इसको नहीं कर सकते हैं, बल्कि छात्रों के बीच में घुसे कुछ आ रा, राजनैतिक लोग, आ, कुछ अराजक तत्व लोग जो हैं वो इसमें घुस गए और उन्होंने इस तरीके से इसको आग के हवाले कर दिया।
यानी कहीं ना कहीं राजनीतिक पार्टियां इसको फायदा उठा रही है एनटीपीसी की तरह।
हम हमको भी यही लग रहा है, क्योंकि छात्र इतनी जल्दी अपना आपा नहीं खोल सकता। छात्र शिक्षित होता है, सुशील होता है, जो है बहुत अच्छे विचार का होता है और सबसे बड़ी बात को देश की सेवा करना चाहता है। जो दुश्मनों की छाती पर गोली मारने का हिम्मत रखता है वो घर में छाती पर गोली नहीं मार सकता है। तो कहीं ना कहीं ये कुछ उपद्रवी लोग प्रदर्शनकारियों के बीच में, छात्रों के बीच में घुसे और उन्होंने अपने राजनीतिक रोटियां सेकी और देश के माहौल को बिगाड़ने का प्रयास किया। ये छात्र नहीं कर सकते हमारे देश के।
कहीं ना कहीं छात्र तो इतने पढ़े लिखे हैं कि उनको पता है कि ये संपत्ति हमारी संपत्ति है।
बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल, ये इतने शिक्षित हैं कि उनको पता है कि आज नहीं कल तो हमसे वसूली होगा और हम इसी अपने घर की संपत्ति को जला रहे हैं।
क्या
देश में जितनी भी संपत्तियां वो हम आम जनता के टैक्स से चलती हैं। तो कहीं ना कहीं हमको तो नहीं लगता है कि ये छात्रों ने किया है। छात्र शांतिपूर्वक तरीके से आंदोलन करने आए होंगे, उसके बीच में एक आध दो राजनीतिक लोग आए होंगे, उन्होंने इसको जला के राख कर दिया। हमको तो यही लगता है। बाकी आ, सरकार की जब जब दमनकारी नीतियां हुई हैं, विरोध जायज है, सरकारें बैकफुट पर भी गई हैं, लेकिन आ, इस प्रकार का प्रदर्शन कहीं भी कहीं भी किसी भी तरीके से सही नहीं है।
यह देखा गया है कि एनटीपीसी में एक दो जगह हुआ था, लेकिन एनटीपीसी से काफी ज्यादा ये भारी बवाल है।
बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा है।
एक दिन में 25-25 ट्रेन में आग लगा देना ये छोटी बात नहीं है। हमारे साथ राहुल भाई भी हैं, आप कितना समर्थन करते हैं ये चार साल वाले योजना को?
इस योजना का हम एक परसेंट भी समर्थन नहीं करते हैं। समर्थन इसलिए नहीं करते हैं कि आज आप चार साल का रोजगार दे रहे हैं कि जिस बच्चे का अगर 21 साल पर जॉब हो जाता है और 25 साल पर रिटायरमेंट मिलेगा, तो आप बात कर रहे हैं कि उसके बाद कोई भी रोजगार बिजनेस कर सकते हैं, खाक में बिजनेस कर लेगा। जो इंसान आर्मी का जवान होता है ना, आर्मी के सबसे प-, प-, पहली चीज ये है कि उस में लाइन में कोई जल्दी जाना नहीं चाहता है।
उसमें 99 परसेंट केवल गरीब परिवार के बच्चे जाते हैं ना, जो जान देने के लिए तैयार लगते हैं।
जो जान देने के लिए तैयार रहते हैं।
लोगों को लगता है बहुत ही आसान है, तो कोई पॉलिटिशियन, कोई बड़ा फैमिली, कोई अमीर बाप का औलाद अपना क्यों नहीं भेज रहा अपना औलाद को, तब ना पता चलेगा। और आपने शुरू में बोला कि अग्निवीरों ने जलाया है, इस चीज को अग्निवीरों ने नहीं जलाया है, कुछ उपद्रोही लोगों ने इस चीज को जलाकर राख कर दिया गया है, जिसका फायदा कुछ अनेकों लोग उठाने का प्रयास कर रहे हैं।
अब देखिए कि कैसे कैसे राजनीतिक लोगों ने इसमें रोटियां सेकी है और इस डोगी को खत्म। सबसे सीधा जीता जागता एग्जाम्पल हमेशा ट्रेंड में रहा है, मोदी जी हैं तो अच्छे दिन लाएंगे। कैसा लग रहा है अच्छा दिन देख के आप लोगों को?
भैया ऐसा अच्छा ना चाहिए, ए मोदी जी ऐसा अच्छा दिन ना चाहिए हमरा, ले लिया अच्छा दिन अपन, ऐसा अच्छा दिन हमरा चाहबे ना करे। मोदी गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा भी काम किया, उसका हम समर्थन भी किए हैं, ये गलत है तो इसका विरोध भी हम कर रहे हैं।